पटना के जक्कनपुर थाना की पुलिस ने बीती रात एक शराब तस्कर को शराब पहुंचाते रंगों हाथ गिरफ्तार कर लिया। शराब तस्कर की निशानदेही पर पुलिस को मिली है बड़ी कामयाबी। पुलिस ने भारी मात्रा में शराब के साथ शराब तस्कर मुकेश को सहयोगियों के साथ गिरफ्तार कर लिया। बिहार के मुखिया के आदेश पर शराब के खिलाफ शपथ लेने के कुछ ही घंटे बाद पटना पुलिस ने शराब माफिया के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई की। आपको बता दें कि सोमवार को बिहार के पुलिस वालों ने शपथ ली थी कि वे ना तो शराब पिएंगे और ना ही शराब के अवैध व्यापार में किसी को मदद करेंगे। इस शपथ के बाद रात में पटना के जक्कनपुर थाने की पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए शराब की डिलीवरी देने जा रहे एक शख्स को शराब के साथ धर दबोचा। बिहार में शराबबंदी के बाद से शराब माफियाओं का एक नेक्सस सक्रिय है जो लोगों तक शराब की डिलीवरी करता है। जक्कनपुर थाना अध्यक्ष मुकेश वर्मा ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए एक शराब तस्कर आकाश कुमार को शराब की डिलीवरी करते समय गिरफ्तार कर लिया और फिर उसके निशानदेही पर शराब की छापेमारी करते हुए गर्दनीबाग के कुख्यात शराब तस्कर मुकेश कुमार और रवि कुमार को उसके गर्दनीबाग के ठिकाने से गिरफ्तार कर लिया। साथ ही गिरफ्तार तस्करों की निशानदेही पर भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब जब्त भी किया। इस पूरे मामले पर जक्कनपुर थाना अध्यक्ष मुकेश वर्मा ने कहा कि शराब तस्करों पर अंकुश लगाने के लिए जक्कनपुर थाना ने एक मुहिम चलाया है। इसी के तहत जक्कनपुर थाना के क्विक मोबाइल कर्मी विकास दुबे और आलोक कुमार की टीम ने शराब की तस्करी करते हुए शराब तस्कर आकाश कुमार को गिरफ्तार किया।
लेकिन
चुप।
अरे ना मारबू रे तोरा बोलते रुकना।
कहाँ से पे से कहाँ पे से पकड़ाया है?
भैया मसाला है ना भैया।
कहाँ पे से पकड़ाया है?
हाँ माया स्थान से।
कहाँ पे से पकड़ा है? हाँ क्या पकड़ाया है तुम्हारे साथ?
अभी क्या वो
एगो नहीं पकड़ाया भैया।
सही सही बताना बुआ कितना दिन से काम कर रहे हो?
तीन दिन से काम कर रहे भैया स्प्लेंडर से भैया।
कौन गाड़ी से पकड़ाया है? स्प्लेंडर से पकड़ा गाड़ी का नंबर बोल।
गाड़ी का नंबर नहीं मालूम है भैया।
अच्छा किसका गाड़ी है?
भाई रवि भैया का मालूम है।
किसका सब किसका दारू बेचता है?
दिन दिन भर में कै गो बोतल बेच देता है?
रवि भैया का।
रवि भैया।
हाँ।
दिन भर में कै गो बोतल दारू बेच देता है?
मुकेश का नाम ले रहे थे मुकेश कौन है?
मुकेश मेरे भैया हैं जो आ रहा।
कौन है? वो भी दारू बेचता है।
नहीं वो दारू नहीं बेचते। मुकेश मेरे भैया हैं जो आ रहा।
किसको दारू देने गए थे?
वो उसको जो क्या पता रवि भैया का दोस्त ही था उसी को गए थे दारू देने।
अच्छा उसी को दारू देने के लिए गए थे।
रवि कौन है?
हाँ एगो नहीं रवि रवि दारू डीलर है
रवि कौन है? हम्म।
अच्छा, कहाँ का डीलर है?
कितना स्टॉक रखता है?
सरिताबाद का।
सुनो कितना स्टॉक रखता है वो दिन भर में?
वही दस पेटी का लगभग में रखता है स्टॉक।
दस पेटी। कोई थाना वाना मैनेज है ही?
नहीं थाना मैनेज नहीं है।
गर्दनी बाग ये सब?
जब आकाश कुमार से पुलिस ने सख्ती से पूछताछ की तो आकाश ने मुकेश कुमार का नाम बताया, जिसके लिए वह डिलीवरी बॉय का काम करता था। उसके बाद पुलिस ने छापेमारी करते हुए मुकेश कुमार के उसके सहयोगी रवि के साथ भारी मात्रा में शराब के साथ गिरफ्तार किया है। खुलासा के लिए पटना से अनु प्रकाश की रिपोर्ट।